आज जो मेट्रो का विस्तार यहां ठाणे में हुआ है, ये मुंबई, ठाणे और आसपास के दूसरे क्षेत्रों की बेहतर कनेक्टिविटी देने के विजन का ही हिस्सा है। साथियों, मुंबई में पहली बार साल 2006 में मेट्रो की पहली परियोजना की शुरुआत की गई थी, लेकिन आठ साल तक क्या हुआ, कहां मामला अटक गया, बताना मुश्किल है। पहली लाइन 2014 में शुरू हो पाई और वो भी सिर्फ 11 किलोमीटर की लाइन। आठ साल में सिर्फ और सिर्फ 11 किलोमीटर। 2014 के बाद हमने तय किया कि मेट्रो लाइन बिछाने की स्पीड भी बढ़ेगी और स्केल भी बढ़ेगी। पिछले चार साल में मुंबई में मेट्रो का जाल बिछाने के लिए अनेक नई परियोजनाओं की शुरुआत की गई है। इसी सोच पर चलते हुए आज दो और मेट्रो लाइनों का शिलान्यास किया गया है। यानी आने वाले तीन साल में यहां 35 किलोमीटर की मेट्रो क्षमता और जुड़ जाएगी। इतना ही नहीं, साल 2022 से 2024 के बीच मुंबई वासियों को पौने तीन सौ किलोमीटर की मेट्रो रेलवे लाइन उपलब्ध हो जाएगी। आज जो शिलान्यास किए गए हैं उससे ठाणे से भिवंडी, कल्याण, दहिसर से लेकर मीरा भाईंदर तक के लोगों को तो फायदा पहुंचेगा ही, इससे पूरी मुंबई में जाम की परेशानी कम होगी। साथियों, ये सुविधाएं सिर्फ आज की आवश्यकताओं के हिसाब से नहीं, बल्कि साल 2035 की जरूरतों को और उसके हिसाब से विकसित क्या किए जा रही है। भाइयों और बहनों, आपका सफर आसान हो, आपका जीवन सुगम हो, लेकिन देश के गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों के बिना घर के ना रहना पड़े, इसके लिए भी व्यापक प्रयास किए जा रहे हैं। केंद्र सरकार ने तय किया है कि साल 2022 में जब देश आजादी का 75वां पर्व मना रहा हो, तब देश के हर परिवार के पास अपनी पक्की छत हो, अपना पक्का घर हो। इसी लक्ष्य को आगे बढ़ाते हुए आज यहां नब्बे हजार नए घर बनाने की शुरुआत हुई है। मुझे बताया गया है कि तीन साल के भीतर ये घर बनकर तैयार हो जाएंगे।